हलो, All is well 2.0 में आज हम बात करेंगे कि 2000 के नोट जो है वो बंद क्यों हुए, क्या 30 सितंबर के बाद बंद हो जाएंगे 2000 के नोट, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे 23 मई 2023 से किसी भी बैंक में एक समय में 2000 रुप्यों के नोटो को बदलने की सीमा जो है वो 20,000 रुपे तक की जा सकती है RBI का कहना है कि सबी बैंक 30 सितंबर 2020 तक 2000 रुप्यों के नोटो को जमा करेंगे RBI को उमीद है कि लोगों के लिए बैंकों के साथ नोट बदलने के लिए चार महीने का जो समय है वो काफी है चलन में मौजूद 2,000 रुप्यों के जादातर नोट 30 सितंबर की निर्धार सीमा के बीतर बैंकों में वापस ले लिया जाएगा RBI ने बैंकों को आदेश दिया है कि अब वो ग्रहकों को 2000 रुप्यों के नोट जो है वो देना बंद कर दे RBI ने 2000 रुप्यों के नोट नवंबर 2016 में नोट बंदी के बाद पहली बार जारी किये थे तब सरकार ने 500 रुपय और 1000 रुपयों के नोटों को वापस लेने का ऐलान किया था इनके साथ 500 रुपयों के साथ नए नोटों के अलावा भारते मुद्रा बजार में 2000 का जो नोट है वो जारी किया गया था